Everyone, this is Dr. S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. आज के इस सेशन में हम इकोलॉजी करेंगे और बेहतरीन सेशन रहेगा। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो do subscribe because, uh, ये बहुत ज़रूरी है, और बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो मिलते रहे। मैं आज जो भी पढ़ाऊँगा मेरे नोट्स पे, नोट्स, uh, जो हैंड रिटन नोट्स होंगे वो टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल होंगे, तो आप इस टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइएगा। और मैं अनअकैडमी पे हर दिन सुबह 9 बजे और शाम को 8 बजे लाइव पढ़ाता हूँ, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। 8 बजे हाई स्कोरिंग चैप्टर को डिस्कस करता हूँ और सुबह 9 बजे हाई स्कोरिंग और 8 बजे हम मॉक टेस्ट, अ, कर रहे हैं जो एन सी ई आर टी पे ट्रूली, अ, बेस्ड है, और पी वाई क्यू भी करते हैं जो टोटली फ्री है, टोटली फ्री है और बहुत मज़ा आ जाएगा आपको। अ, इसके अलावा अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को बेहतर बनाना चाहते हैं तो मेरे 2023 के बैच चल रहे हैं, अ, विद ग्रेट टीम, जो इंडिया के बेस्ट फैकल्टी हैं जिन्होंने रैंक प्रोड्यूस किया। 2024 के भी बैच मेरे चल रहे हैं, तो उससे आप जुड़ सकते हैं। कोड में Dr S K Singh लगा सकते हैं, जो हर वर्ड कैपिटल लेटर है बिना किसी गैप के साथ, जहां पे आपको 10% का छूट और 100% आपको गाइडेंस मिलेगा डॉक्टर के द्वारा। तो चैप्टर 14 इकोसिस्टम, ठीक है। तो ecosystem can be visualised as a functional unit of nature where the living organism interact among themselves and also within the surrounding and physical environment. मतलब कोई भी ऑर्गेनिज्म जो होता है, चाहे वो इक्वेटिक हो, टेरेस्ट्रियल हो, है ना, कहीं पे भी हो, अपने एनवायरनमेंट से वो इंटरेक्ट करता है, है ना, एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट करता है, एनवायरनमेंट के बेसिस पे वो काम करता है। It is a two basic category, namely the terrestrial और इक्वेटिक। जो ज़मीन पे रहते हैं उसे हम टेरेस्ट्रियल कहते हैं और जो पानी में रहते हैं उसे हम इक्वेटिक कहते हैं। Forest, grassland, desert are the some example of terrestrial ecosystem. Pond, lake, wetland, river, estuaries are some example of aquatic ecosystem. ये सारे एक्वेटिक इकोसिस्टम के एग्जाम्पल हैं। <clears throat> Uh, crop field and aquarium may be considered the man made ecosystem. जैसे हम खुद से इकोसिस्टम डेवलप कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि हमने खेतों में कुछ फसल लगाया तो एक इकोसिस्टम है। आपने एक्वेरियम डेवलप किया जहाँ पे पानी रखा, मछलियों को रखा, तो एक्वेटिक इकोसिस्टम आपने डेवलप कर लिया। इकोसिस्टम स्ट्रक्चर एंड फंक्शन पे अगर हम बात करें तो interaction of biotic and abiotic component result in the physical structure that is characterized for the each type of ecosystem. Vertical distribution, इससे क्वेश्चन आया हुआ है। Vertical distribution, uh, of the different species occupy the different level is called stratification. इसको हम स्ट्रैटिफिकेशन कहते हैं। For example, tree occupy the top vertical strata, tree सबसे ऊपर होता है, एंड, uh, और the forest, shrubs and the herbs और ग्रासेस बिल्कुल बॉटम पे होते हैं। The component of ecosystem can be seen as a function unit when you consider the following aspect: the productivity, decomposition, energy flow and nutrient cycle. ये चार एस्पेक्ट में हमारा पूरा का पूरा ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो फर्स्ट इज प्रोडक्टिविटी। तो प्रोडक्टिविटी वो the constant input of solar energy is the basic requirement of any ecosystem to function and sustain. आपको पता है कि जो सोलर एनर्जी होता है उसी पे हम लोग डिपेंड रहते हैं। वी आर पार्सली और totally depend on the sunlight. हम लोग प्रोड्यूसर पे डिपेंड रहते हैं, हम उसी उसी पे है। तो primary production is defined as the amount of biomass और organic matter produce per unit area over the time period by the plant during the photosynthesis. Plant during the photosynthesis. It is expressed in the term of weight per gram or energy per kilocalorie. The rate of biomass production is called productivity. Plant अगर फोटोसिंथेसिस करता है और फोटोसिंथेसिस के द्वारा वो ग्लूकोज को बनाता है and that's called productivity. It express in gram per square per year square, kilo calorie per meter per year square. Compared to productivity of different ecosystem, it can be divided into the gross primary productivity and net primary productivity. इसके दो हिस्से होते हैं, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ग्रॉस का मतलब होता है कि पूरे फोटोसिंथेसिस के द्वारा प्लांट कितना बनाता है बायोमास। तो gross primary productive ecosystem, the rate of production of organic matter during the photosynthesis, यानी फोटोसिंथेसिस के दौरान प्लांट ने कितना बनाया, that is called gross primary productivity. Gross primary productivity minus respiratory loss अगर कर दें तो जीपीपी निकल जाता है and that is called net primary productivity. They are called net primary productivity. Net primary productivity is available biomass for the consumption of heterotrophs. अगर मान लीजिए गाय घास को खाती है तो घास के अंदर एनपीपी जो होता है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होता है, वही गाय के अंदर जाता है, यानी नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होता है वही अवेलेबल बायोमास है। तो net primary productivity is available biomass consumption of heterotrophs, herbivorous and decomposers. Secondary productivity के बारे में बात करें तो it is defined as the rate of formation of new organic matter by the consumer. अगर मान लीजिए कंज्यूमर ने खाना खाया, ठीक है, कंज्यूमर ने खाना खाया तो उस उससे कितना वो एनर्जी रिलीज बना रहा है उसको हम नेट सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। The annual net primary productivity of whole biosphere is approx 170 billion ton dry weight of organic matter. और यहाँ पे इकोलॉजी में डाटा इज वेरी इंपॉर्टेंट, एक एक शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। For this, despite about 70% of the surface of the productivity of oceans are only 55 billion ton. समुद्र सबसे ज़्यादा है अर्थ के ऊपर, बट अगर हम प्रोडक्टिविटी की बात करें तो इसमें प्रोडक्टिविटी सिर्फ 55 बिलियन टन ही होता है, क्योंकि प्लांट नहीं है, है ना। डिकम्पोजिशन के बारे में बात करें तो मान लीजिए कोई प्लांट है और प्लांट का कोई भी पार्ट, लीफ, बार्क नीचे फॉल हो रहा है तो उसे हम डेट्राइटस कहते हैं, आ, जो भी फॉलन पार्ट है, और उस डेट्राइटस के ऊपर जो फीड करे उसे डेट्रीवोरस कहते हैं। तो उस डेट्राइटस के अंदर जितने भी ऑर्गेनिक मटेरियल है डिकम्पोजर्स के द्वारा, डिकम्पोजिशन के द्वारा जो डेट्रीवोरस है, जैसे अर्थवर्म है आ, <clears throat> या फंजाई है, तो वो उसे डिकम्पोज करना शुरू करेगा। And there are lot of process like the mineralization, humification. Mineralization तो लास्ट में आता है, जिसके अंदर जो डेड पार्ट है उसके अंदर जो मिनरल्स है वो मिट्टी में मिल जाएगा और वो मिट्टी के अंदर न्यूट्रिएंट रिच होगा मिट्टी हो, और फिर से वो प्लांट अपटेक कर लेगा। तो decomposition is nothing but it is a just cycle of the nutrient flow, right. The breakdown of complex organic matter into the inorganic substance like the carbon dioxide, water, nutrient and process is called decomposition. Dead plant, dead plant remains such as the leaf, bark, flower, dead remain, कुछ भी हो सकता है। Animal like fecal matter constitute the detritus which is the raw material for the decomposition. Detritivorous example earthworm break down the det-, uh, detritus into the smaller particles and this process is called fragmentation. तो सबसे पहले छोटे-छोटे टुकड़ों में बांटते हैं, इसको हम फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। By the process of leaching, the water-soluble inorganic nutrient go into the soil horizon and get precipitated as unavailable, uh, salt. Bacteria and fungal enzyme degrade detritus into the simpler inorganic substance and this process is called catabolism. इसको हम catabolism कहते हैं। अब इस साइकिल से आप देख रहे हैं कि ये लीफ गिरा, ठीक है, तो इसे हम डेट्राइटस कहते हैं, और इस लीफ के ऊपर कुछ अटैक कर रहा है, डेट्रीवोरस कहते हैं, और इसे आ, ये ह्यूमस वगैरह करके ऑर्गेनिक रिच सॉइल बनाएगा और फाइनली ये प्लांट फिर से एब्जॉर्ब कर लेगा। यहाँ पे फंगस का ग्रोथ होगा, अल्टीमेटली वही काम करेगा कि आ, इसे डिकम्पोज करके मिनरलाइज करेगा, मिनरलाइज करके फिर से प्लांट को दे देगा। Now there is a term is called humification. So what is a humification? They lead to the accumulation of dark color amorphous substance called the humus. Dark color होता है, ह्यूमस होता है। They are highly resistant to the microbial actions and undergo the deposition at extremely slow rate. धीरे धीरे डिग्रेड होना शुरू कर देता है। The humus is further degraded by the some microbe and release the inorganic nutrient occur by the process called mineralization. Minerals, uh, इसमें फ्लो होते हैं। Decomposition is largely on oxygen, uh, requiring process. किसी को मतलब कि जैसे डिकम्पोजिशन होना है, ऑक्सीडेशन होना है, तो उसमें ऑक्सीजन की बड़ी भूमिका रहती है। The rate of decomposition is controlled by the chemical composition of detritus and climatic factor is also important for this, right? <clears throat> Temperature and soil moisture and moist important climatic factor, they regulate the decomposition through the their effect and their activity of soil microbe. Now we have energy flow. Energy जो होता है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में फ्लो होता है। You know very well the energy is neither created nor be destroyed, they can be transfer from one form to the another form. So on the incidence the solar radiation, the 50% of its photosynthetic active radiation, मतलब कि सनलाइट का 50% जो है फॉल होता है एज अ पार, और पार का सिर्फ 2 से 10% uh, जो है स्मॉल अमाउंट पूरे इंटायर वर्ल्ड में uh, रहता है। इन दोनों से क्वेश्चन NEET में आया हुआ है, ठीक है। तो 2 से 10% पार का यूज होता है। uh, <clears throat> यहाँ पे अगर देखें the green plant is ecosystem are producer. In terrestrial ecosystem the major producer are herbivorous and woody plant. Likewise the produce, uh, the producers in aquatic ecosystem are the various species like phytoplanktons. Phytoplanktons is present in aquatic ecosystem, जो बिल्कुल बॉटम है, फाइटो का मतलब प्लांट, प्लैंकटन का मतलब bottom. Algae and higher plant. Animal depend on the plant directly or indirectly for the food need. They are hence called, they are consumer and they are called heterotrophs. Hetero का मतलब डिफरेंट, ट्रॉप का मतलब न्यूट्रिशन, जो अलग किसी दूसरे एनिमल्स पे फीड करे उसको हम हेटेरोट्रॉप्स कहते हैं। If they are feed to the producer the plant, they are called primary, uh, primary consumers, and the animal they eat, animals which turn eat and plant primary consumer will be herbivorous. Some common herbi, uh, herbivorous are insect, birds, mammals, ये सारे herbivorous होते हैं। Consumer they which feed on the herbivorous, they are called carnivorous. मतलब ऐसे एनिमल जो हमारे हर्बीवोरस को खा जाए, है ना, गाय को खा जाए, हिरन को खा जाए, उसे कार्निवोरस कहते हैं। More correctly they are primary carnivorous through the secondary consumer. Those animal which depend on the primary carnivorous for the food, they are called secondary carnivorous. अब फूड चेन होता है, फूड चेन का मतलब होता है the flow of energy from one trophic level to another trophic level. There are the two type of food chain, one is called grazing food chain, another is called detritus food chain. अब ग्रेजिंग में जी शुरू हो रहा है, G for the grasses, they start with the grasses, फिर ग्रास को गॉड बकरी ने खाया, बकरी को मैन ने खा लिया, है ना। डेट्राइटस फूड चेन, डेट्राइटस ये डेड से स्टार्ट होगा, they start with the dead matter. It is made up of decomposers, the like, uh, they are heterotrophs organism, mainly the fungi and bacteria. Decomposers जो होते हैं they secrete an enzyme that break down the dead waste material into the simple inorganic material and, uh, फिर फाइनली ये अब्जॉर्ब हो जाता है। And this natural interconnection of food chain is make food web. Food web का मतलब एक पूरा जाल बन जाता है, एक को 10 लोग खाएंगे, 10 को 20 लोग खाएंगे, ये सारे चीज़ें। ये, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोड्यूसर आप देख रहे हैं, इसे हम फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल कहते हैं, जैसे सारे प्लांट होते हैं। आ, जितने भी इक्वेटिक इकोसिस्टम होते हैं उसमें फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं। Phyto means plant, planktons means bottom of the water, grasses and tree, ये फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल है। अब फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल को प्राइमरी कंज्यूमर खाएगा, इसे हम सेकंड ट्रॉफिक लेवल कहते हैं। जू प्लैंक्टन्स ग्रास ऊपर, फाइटोप्लैंक्टन्स को जू प्लैंक्टन्स खाएगा, ग्रास को ग्रास ऊपर खाएंगे। फिर प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी कंज्यूमर आएगा, थर्ड ट्रॉफिक लेवल कहते हैं, बर्ड्स फिशेस होते हैं, tertiary consumer, fourth trophic level man and lion आ जाता है। तो this table is quite important for your NEET exam. Each trophic level has a certain mass of living matter at the particular time is called standing crops. NEET में आया हुआ क्वेश्चन है कि हर ट्रॉफिक लेवल में एक कुछ सस्टेनेबल एनर्जी रहती है, उसको हम स्टैंडिंग क्रॉप्स कहते हैं। Standing crop is measure the mass of living organism, biomass is the number of unit area. Now the ecological pyramid, pyramid के फॉर्म में हम इकोलॉजी को बताएंगे कि चाहे वो नंबर हो, बायोमास हो, एनर्जी हो। So the base of each pyramid represented the producer. Base हमेशा प्रोड्यूसर, जो बेस बनाएंगे वो हमेशा प्रोड्यूसर होगा, है ना। And trophic level while the apex represent the tertiary और टॉप लेवल। एपेक्स जो होगा सबसे टॉप होगा, वो हमारा टॉप और ट्रॉफिक लेवल होगा। थ्री टाइप के इकोलॉजिकल पिरामिड होते हैं, pyramid of number, pyramid of biomass, pyramid of energy. यहाँ देखिए पिरामिड ऑफ नंबर है, तो आप नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ देख पा रहे हैं। तो प्राइमरी प्रोड्यूसर देख रहे हैं आप कितना ज़्यादा है, फिर प्राइमरी कंज्यूमर ज़्यादा है, फिर टर्सरी सेकेंडरी कंज्यूमर इतना है, फिर फाइनली टर्सरी कंज्यूमर हो गया। ये बायोमास है कि बायोमास इतना है, फिर इतना है, इतना है, हमेशा ये ऊपर की तरफ जा रहा है। और ये inverted pyramid of biomass of small standing phytoplankton supported by the large standing zooplankton. This is important. ये आपके एनसीईआरटी में है और इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। This is the pyramid of energy. इसमें क्या होता है कि हमेशा ऊपर जाता है और इसमें टेन परसेंट रूल अप्लाई होता है। तो most of the ecosystem all the pyramid of number, energy, biomass are upright. ये हमेशा ऊपर की तरफ जाता है, that is producer are more in number, producer बहुत ज़्यादा होते हैं। And biomass then have a herbivorous, the herbivorous are the more in number and the biomass than the carnivorous. Pyramid of biomass के बारे में बात करें, in a sea generally inverted because they the biomass of the fish are very uh, uh, larger as the phytoplanktons. Pyramid of energy is always upright, they can never be inverted because when uh, uh, when energy flow from a particular trophic level to the next trophic level. Ecological succession के बारे में बात करें अगर, तो this changes orderly uh, sequential uh, parallel with the change in the physical environment, and this changes lead to the finally community that's near to the equilibrium and environment that can be uh, that can be climax community, right? The gradual and fairly predictable change in species composition given in area is ecological succession. Succession का मतलब होता है कि बदलाव। पहले मान लीजिए कि तालाब था, अब वहाँ पे फॉरेस्ट हो गया, है ना। आपने सुना होगा कभी कि पहले यहाँ जंगल हुआ करता था, आज बहुत सारे बिल्डिंग, हॉस्पिटल और स्कूल हैं। तो that is called succession. Uh, during the succession, some species colonize the area and their population become more numerous, where the population of other species might be decline or disappear. The entire sequence of community that successively change in the given area is called sere, और इस, इस दौरान जो बदलाव होता है उसको हम सीरे कहते हैं। Individual transition community is termed as a serial stage and serial community. Succession in has is a process which is a start in an area where the no living organism are there. जैसे पहाड़ पे कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है, सबसे पहले लाइकन आएंगे, अपना कुछ ऐसे सिक्रीट करेंगे, वहाँ सॉइल का डेवलपमेंट करेंगे, सॉइल डेवलप होगा, बर्ड्स आएंगे, सीड वहाँ लेके आएंगे और धीरे धीरे वहाँ पे आ, एक प्लांट लाइक स्ट्रक्चर्स डेवलप होगा, and that's called primary succession. Secondary succession क्या है कि पहले से लाइफ हुआ है, ठीक है, अचानक से डिसअपियर हो गया और फिर से लाइफ शुरू हो गया, है ना। जैसे आप NEET में फेल हो जाते हैं और फिर, फिर आपने हौसला जुड़ाया, फिर से NEET में NEET की तैयारी करना शुरू कर देते हैं, and that is a secondary succession. तो जैसे मान लीजिए फॉरेस्ट को काट दिया गया, पूरा फॉरेस्ट नहीं है, डिफॉरेस्टेड है, फिर से आपने फॉरेस्ट लगाना शुरू कर दिया तो फॉरेस्टेड होगा, दैट्स कॉल्ड सेकेंडरी सक्सेशन। तो succession in hand the process start in area where the no organism, no living organism can be, uh, there, uh, and that could be the area where the no living organism ever existed, say the bare rocks, and increase the somehow the loss the living organism that can be existed there. Example of area where the primary succession occur in newly, uh, newly area where the bare rocks or, uh, created pond or reservoir. Secondary succession start where the natural biotic community has been destroyed, such as a, uh, मतलब पहले से destroy हो गया और फिर से वहाँ पे नया चीज आएगा। Succession in plants, hydrarch succession take place in the wet area and success, uh, successional series, uh, successional, uh, series of progress of hydric to meseic condition. Hydrarch succession take place in dry area, है ना, मेजेइक कंडीशन हो सकता है। तो ये सारा और, और जो सक्सेशन को स्टार्ट करता है पहली बार उसे हम पायनियर स्पीसीज कहते हैं। Primary succession on a rocks, they are usually lichen which are, uh, able to secrete acid and dissolve the rocks and helping the weathering, जैसे मैंने अभी बताया था। Primary succession in water, pioneer species small phytoplankton, छोटे फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, फिर, uh, थोड़े बड़े होने लगते हैं, सब मेजेइक मेजेइक और सारे धीरे धीरे हो जाते हैं। Secondary succession of species that evade depend on the condition of soil, availability of water, environment and also seed of other propagules. तो आप देख पा रहे हैं सबसे पहले फाइटोप्लैंक्टन आएगा, submerge plant stage, submerge free floating plant stage, reed swamp stage, marsh meadow stage, scrub and finally they form forest.
Now the nutrient cycle, nutrient एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जाना। The amount of nutrients such as carbon, nitrogen, phosphorus, calcium, etcetera they are present in the soil at given time is referred to the standing state and various different kind of ecosystem and now the seasonal basis. The movement of nutrient elements through the various component and ecosystem is called nutrient cycle. Another name of nutrient cycle is biochemical cycle. Bio means living organism, geo means rocks, air and water. Nutrient cycle are two types. One is called gaseous and other is called sedimentation. The reservoir of the gaseous type of nutrient cycle is nitrogen, carbon. They are existed in atmosphere for the sedimentary cycle. Sulfur, phosphorus cycle reservoir located in earth crust. Carbon cycle, 71% carbon is found in dissolved oceans. Oceans reservoir regulate the amount of carbon dioxide in atmosphere. Fossil fuel is represent the reservoir of carbon. तो ये सारा चीज़ है। ऐसा एस्टिमेट किया जाता है four into ten to the power thirteen kilogram carbon is fix annually the biosphere through the photosynthesis. Some amount of some amount of uh, uh, their fixed carbon is lost in sediment and removed from the circulation. Burning, uh, आप लकड़ी जलाएंगे, फॉरेस्ट फायर होगा तो इससे भी कार्बन डाइऑक्साइड जाएगा। Phosphorus cycle is very important. Phosphorus is major part of biological membrane like nucleic acid, cellular energy transfer of system, and many of animals they need large quantity of uh, these elements to make a shell, bone and teeth. Ecosystem service, ecosystem service आप पढ़ लीजिएगा, है ना। The phosphorus cycle is very important. सबसे पहले रॉक्स है, रॉक्स वेदरिंग प्रोसेस हुआ, सॉइल में आ गया, सॉइल से मिट्टी, मिट्टी में प्रोड्यूसर लगे होते हैं, प्रोड्यूसर ने इस फास्फोरस को ले लिया, प्रोड्यूसर को कंज्यूमर खा गया, तो कंज्यूमर के अंदर कंज्यूमर के अंदर ये आ गया, फिर डेट्राइटस और ऐसे साइकिल चलता रहता है। That's all, thank you so much. So I hope कि आप सेशन को एंजॉय कर रहे होंगे। उर्मी, तनीषा, मेडिकल, हरिओम, राहुल, आयशा, किरण, मयंक, बहुत ही जल्दी हम पूरे ट्वेल्थ को ख़त्म करने वाले हैं और जुलाई फर्स्ट से आ, क्लास एलेवेंथ करेंगे। आ, क्लास एलेवेंथ में चैप्टर बहुत ज़्यादा है, तो वैसे ही अल्टरनेट रखेंगे हम, एलेवन ओ क्लॉक एक चैप्टर, फिर फोर ओ क्लॉक एक चैप्टर, करते करते हम मोस्ट प्रोबेबली दस जुलाई तक पूरा एलेवेंथ को ख़त्म कर देंगे। तीस तारीख को एक बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है आप सबके लिए। तीस तारीख को आपका मुझे पाँच घंटा चाहिए। उस पाँच घंटे में पूरा का पूरा क्लास ट्वेल्थ ख़त्म करना है। ग्यारह बजे से लेके अब पाँच घंटा कितना होगा, ग्यारह बारह एक दो तीन चार, करीब चार से पाँच बजे तक आपको मुझे देना है। लगातार बैठ के पूरे क्लास ट्वेल्थ को मेरे साथ पढ़ना है आपको, ठीक है। ये तीस तारीख को होने वाला है। सोना, सॉयल, S D, Vishal, Sumit, ठीक है। तो ये तीस तारीख को होने वाला बहुत बड़ा इवेंट, ठीक है, तो आप इसके लिए बिल्कुल तैयार रहिए, ठीक है। और तीस तारीख को ग्यारह बजे से लेके हम तीन से चार बजे तक पढ़ेंगे लगातार। पाँच से छः घंटे में पूरे क्लास ट्वेल्व को चैप्टर वन से लेके लास्ट तक ख़त्म करेंगे, ठीक है। और आप सबके लिए मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। और बदले में बस आपका सिलेक्शन चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, आप सेलेक्ट हो जाइए, यही मेरा है। जितनी भी चीज़ें लिखी गई हैं मैंने खुद अपने हाथों से लिखी है, अपने हाथों से मार्क किया है। और ये नोट्स को आप रीड करते रहिए जो टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल हो जाएगा। Sejal, Bhaskar, Khushboo, Mayank, Kiran, thank you so much, thank you so much. Please share करते रहिए, दोस्तों को बताते रहिए, हर जगह ये फैलना चाहिए, एक भी बच्चा रह ना जाए। बहुत सारे बच्चे सक्षम नहीं होते हैं पाँच हज़ार के कोर्स को ख़रीदने में, कम से कम उनके पास पहुंचाने का काम तो आप ही का है ना, तो आप उनको पहुंचाइए अपने व्हाट्सएप।